हेलो फ्रेंड्स, हम देखते हैं एक व्यक्ति केवल पाँच हज़ार रुपये की मासिक आय में अपने परिवार का भरण पोषण कर लेता है, किंतु दूसरा व्यक्ति पचास हज़ार रुपये की मासिक आय के बावजूद भी अभावग्रस्त बना रहता है तथा परिवार के किसी भी सदस्य को संतुष्ट नहीं कर पाता। एक व्यक्ति की उसकी कॉलोनी का प्रत्येक व्यक्ति इज़्ज़त करता है, परंतु दूसरे व्यक्ति को उसके पड़ोसी पहचानते तक नहीं। एक व्यक्ति कोई भी समस्या आने पर धैर्यपूर्वक उसका समाधान खोज लेता है, परंतु दूसरा व्यक्ति समस्या का समाधान खोजने के बजाय उसमें उलझ जाता है तथा अपना जीवन नरक बना लेता है। इन सब का एकमात्र कारण है ज़िंदगी के प्रति हमारा दृष्टिकोण, हमारा नज़रिया, हमारा एटीट्यूड। हर व्यक्ति की सफलता का आधार उसकी सकारात्मक सोच, सकारात्मक दृष्टिकोण ही रहा है। इसलिए कहा जाता है कि सकारात्मक सोच, Positive Attitude सफलता की पहली सीढ़ी है। सकारात्मक सोच का मतलब है आशापूर्ण सोच। वस्तुतः सकारात्मक सोच का आशय है अपनी शक्ति एवं साधनों का सही मूल्यांकन करके अपनी सामर्थ्य पर भरोसा करते हुए संभावनाओं को खोजना, जो मिला है उसके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करना, धैर्यपूर्वक अपने साधनों का सदुपयोग करते हुए ज़िंदगी को अपने लिए तथा दूसरों के लिए और बेहतर बनाने की कोशिश करना। अगर यह आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और सेंड करें। सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे हमारा हौसला बढ़ता है। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।